हेलो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, अपने घर में सुरक्षित होंगे। तो प्यारे बच्चों, आज हम करने वाले हैं कार्यपत्रक तेरह का पार्ट नंबर बारह, तेंदुए की खबर। इसके प्रश्न उत्तर करेंगे तो मैं पहला प्रश्न पढ़ रही हूँ। तेंदुए का वह बच्चा कितना बड़ा था? तो तेंदुए का वह बच्चा कितना बड़ा था, कितने महीने का था? वह केवल चार महीने का था। ठीक है, तो हम यहाँ लिख देंगे चार महीने का। चलिए अगला प्रश्न पढ़ते हैं। बोरीवली पार्क कहाँ है? बोरीवली पार्क कहाँ पर स्थित है? ये है मुंबई में। ठीक है बच्चों, कहाँ पर है? मुंबई में है बोरीवली पार्क। चलिए अब तीसरा प्रश्न यहाँ देखते हैं। अखबार में यह खबर कब छपी थी? तो अखबार में यह खबर कौन सी तारीख को छपी थी? यह छपी थी बारह मार्च को। कब छपी थी बच्चों? बारह मार्च को। चलिए अब हम प्रश्न नंबर दो पर चलते हैं आ, आगे। आपने देखा बाघ का बच्चा और तेंदुए का बच्चा दोनों ही डरकर बस के नीचे छिप गए। जब आप डरते हैं तो कहाँ कहाँ छिपते हो? तो हम कहाँ कहाँ छिपते हैं? जब आप डर जाते हैं तो वो बताना है आपको। जैसे बच्चे मेज़ के नीचे छिप जाते होंगे, है ना बच्चों, मेज़ के नीचे, या फिर अलमारी के अंदर भी छिप जाते हैं बच्चे, है ना, डर कर अलमारी के अंदर भी छिप जाते हैं, पेड़ के पीछे छिप जाते हैं। तो जहाँ पर भी आप छिपते हैं, आपके छिपने की जगह, तो वो आप यहाँ पर लिखेंगे। अब हम पढ़ते हैं तीसरा प्रश्न। क्या आपके घर में अखबार आता है? यदि हाँ तो उसका नाम लिखना है। तो यदि हाँ अगर आता है तो हाँ लिखेंगे, ठीक है। और अगर आता है तो कौन सा अखबार आता है? जैसे हमारे यहाँ नवभारत टाइम्स आता है, ठीक है, तो यहाँ पर नवभारत टाइम्स लिखते हैं। जो आपके यहाँ अखबार आता है बच्चों, वो आप उसका नाम लिखेंगे। बहुत सारे अखबार है ना। चलिए अब हम प्रश्न नंबर चार पर आते हैं जल्दी से। आपने चिड़ियाघर में कौन-कौन से जानवर देखे हैं, उनके नाम लिखो। तो बहुत सारे जानवर होते हैं, जैसे शेर, जैसे चीता, तेंदुआ और हाथी, जिराफ, ज़ेबरा, ठीक है बच्चों। तो जो आपने जानवर देखे हैं वो आप उनके नाम यहाँ पर लिख सकते हैं। चलिए अब हम प्रश्न नंबर पाँच पर चलते हैं। दिए गए चित्र में रंग भरना है। तो यहाँ पर जो आपको ये चित्र दिया गया है बच्चों, आपको क्या करना है, इसमें रंग भरना है, ठीक है। इस तरह से आपकी ये वाली वर्कशीट कंप्लीट हो गई है। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आई होगी। तो जल्दी से अपने अपने कार्यपत्र को पूरा कीजिए। ऑल द बेस्ट, धन्यवाद।